Hi guys, welcome back to A A online solution. कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 10th bihar board का non hindi, और ये इसको हम किसलय हिंदी भी कहते हैं, इसका चैप्टर नंबर 7 पढ़ने वाले हैं। और इस चैप्टर में हम आपको OBJECTIVE और SUBJECTIVE question बताने वाले हैं, ठीक है ना। तो अगर आप इस चैप्टर को नहीं पढ़े तो एक बार कहानी को जरूर पढ़ेगा, बहुत अच्छी कहानी है, ठेस कहानी है। फणीश्वर नाथ रेणु जो है इसके लिखने वाले, इसके राइटर है, ठीक है ना, जो कि बहुत ही अच्छी कहानी है। तो एक बार जरूर कहानी पढ़िएगा ताकि आपको ये OBJECTIVE वगैरह बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। और जब कहानी पढ़ेगा ना तो 2 नंबर का जो SUBJECTIVE question बनता है ना वो आराम से कर पाओगे, और इसका सारांश वगैरह भी आराम से कर पाओगे। तो पहली बार आप तो चैनल को सब्सक्राइब करना और घंटा वाला बटन जरूर दबाइएगा, ऑल पर प्रेस कीजिएगा, ताकि जब भी मैं आपके लिए वीडियो लाऊंगा तो आपके पास मेरी वीडियो का इन्फॉर्मेशन सबसे पहले जाएगा। ओके, चलिए चलिए शुरू करते हैं। देखिए सवाल यहाँ पे वन बाय वन करते हैं और इसका आंसर आप लोग देते जाएंगे, ठीक है ना। नहीं याद रहेगा उसको नोट कर लीजिएगा कॉपी में, ताकि बहुत ही बेनिफिट होने वाला है। सवाल क्या बोलता है, सिरचन को घी की डाढ़ी यानी कि खखोरन के साथ क्या पसंद है। घी का डाढ़ी मतलब समझते हैं, देखिए कहीं घी प्लेट में घी लाता तो खखोर खखोर कैसे खाता है, वही बोलता है खखोरन। तो सिरचन को घी की डाढ़ी मतलब खखोरन को के साथ क्या पसंद है, चूड़ा, चीनी, चना या नमक। तो कहानी पढ़िएगा तो पता चलेगा चूड़ा, है ना, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट पढ़ते हैं, सिरचन ने किसे बेपानी कर दिया था। सिरचन ने किसे बेपानी कर दिया था, पंचानंद चौधरी के बड़े लड़के को, या पंचानंद चौधरी के छोटे लड़के को, या पंचानंद चौधरी के नौकर को, या पंचानंद चौधरी के मुंशी को। ठीक, आंसर होगा पंचानंद चौधरी के छोटे लड़के को क्या कर दिया, बेपानी कर दिया था। तीसरा सवाल है, सिरचन जाति का क्या है। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार सवाल आया, सिरचन जाति का क्या है, ठीक है ना। वैश्य है, कहार है, ब्राह्मण है या कारीगर है। तो सिरचन जाति का क्या है, कारीगर, ठीक है ना, कारीगर, याद कीजिएगा। अच्छा, ये जो चौथा नंबर सवाल ये बहुत बार एग्जाम में आया कि सिरचन को लोग क्या समझते हैं, है ना, ये भी बहुत बार सवाल पूछा है। सिरचन को लोग क्या समझते हैं, चटोर, बहादुर, बेईमान, नेता। तो उनको जो है चटोर समझते हैं लोग, क्या सिरचन को चटोर समझते हैं, ठीक है। आगे बोलता है ठेस कहानी का पात्र है। देखो ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है, ठेस कहानी का पात्र का मतलब हुआ मेन कैरेक्टर कौन है, यहाँ पे रोल किसका ज्यादा है, हामिद का या बाल गोविंद भगत का या सिरचन का, या इनमें से कोई नहीं। तो ठेस कहानी में कौन है, पात्र कौन है, इसका कैरेक्टर कौन है, सिरचन, है ना, ऑप्शन नंबर सी। छठा बोलता कविता नहीं है। तो कविता नहीं का मतलब देखिए झांसी की रानी कविता है, बच्चे की दुआ भी कविता है, है ना, प्रार्थना गीत बोली या कविता, करमवीर भी कविता। ठेस क्या है, ठेस जो है कहानी है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, डी राइट आंसर हो जाएगा। मिथिलांचल की लोक संस्कृति का प्रभावी वर्णन है। मिथिलांचल एक्चुअली जो ठेस कहानी जो है मिथिलांचल के बारे में, वहाँ की लोक संस्कृति के बारे में जो है वर्णन किया गया है। तो किस कहानी में, ठे-, ठेस में या बाल गोविंद भगत में या विक्रमशिला में, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा, ठेस कहानी। देखिए अभी तो आप ठेस के बारे में पढ़ रहे हैं, ठेस कहानी के बारे में सवाल जवाब कर रहे हो, तो आराम से इसका आंसर ठेस बता दे रहे हो। लेकिन जब ये सवाल मिक्स हो जाएगा ना, अलग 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 चैप्टर से अलग अलग सवाल बन जाएंगे, तो वहां पे आपको डिस्टर्ब करेगा। तो याद कीजिएगा मिथिलांचल की संस्कृति का जो प्रभावी वर्णन किया गया है ठेस कहानी में।
thes kahani में कहाँ की लोक संस्कृति का प्रभावी वर्णन है, कहाँ की? तो वही सवाल घुमा दिया ना, सातवां वाला सवाल के घुमा के आठवां कर दिया कि thes kahani में कहाँ की लोक संस्कृति का प्रभावी का वर्णन किया गया है, तो मिथिलांचल की संस्कृति का प्रभावी का वर्णन किया गया है। thes kahani के लेखक कौन है? लेखक वाला तो खैर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके जो एग्जाम में सवाल आते हैं ना, उन सवाल इन उन क्वेश्चंस में कम से कम चार से पांच क्वेश्चन डायरेक्ट लेखक से रहता है। तो भाई साहब अगर आप लेखक का नाम याद कर रहे होंगे तो एकदम डायरेक्ट एकदम फ्री फ्री आपको आपके पैकेट में नंबर जाने वाला है। लेखक कहानी के लेखक, thes kahani के लेखक कौन है? फणीश्वर नाथ रेणु। कौन है? फणीश्वर नाथ रेणु। ओके, आगे बढ़ते हैं। thes kahani किसके मन की विशेषताओं का मार्मिक मार्मिक जो है वर्णन करती है? thes kahani किसके मन की विशेषताओं का मार्मिक वर्णन करती है? किसके? लेखक के या मानू दीदी के या कलाकार के या किसी का नहीं। तो thes kahani किसके मन की विशेषताओं का मार्मिक वर्णन करती है? कलाकार का। किसका? कलाकार का। ओके, यानी कि दस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और ये एकदम सबसे पहले लाइन में लिखा हुआ का, कहानी में जो पीला जैसा, जैसा है ना बना हुआ, उसी के बीच ऊपर में एकदम सबसे पहले लाइन में इसके बारे में लिखा हुआ है। तो आप लोग कन्फ्यूजन मत होइएगा, ठीक है ना, एकदम आसानी तरीके से पढ़िएगा। इसके अलावा मैं जो सवाल बता रहा हूँ इसके अलावा और भी बहुत सारे सवाल बनेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट सवाल मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ठीक है। क्या समझाने में thes kahani का महत्वपूर्ण योगदान है? श्रम के प्रति सम्मान की भावना, रिश्तों की गहराई, मनुष्य की प्रच्छदता। तो यहाँ पे तीनों जगह राइट आंसर सभी। मोहर छाप वाली धोती का दाम सिरचन को कौन देती? ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। मोहर छाप वाली धोती का दाम सिरचन को कौन देने लगी? लेखक, लेखक की माँ, मानू दीदी या मंझली भाभी? ओके, तो आंसर क्या हो जाएगा? मानू दीदी, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, सिरचन को पान का बीड़ा किसने दिया? लेखक ने दिया, माँ की आ, माँ की लेखक की माँ ने दिया या मंझली चाची ने दिया है या मानू दीदी ने दिया है? तो क्या होगा? मानू दीदी, ठीक है ना, मानू दीदी आंसर होगा। लेखक को पान का बेड़ा किसने दिया? मानू दीदी ने दिया। मोहर छाप वाली धोती कितने में आती है? कितना रुपया उसको बताया गया है कहानी में? आठ रुपया, दस रुपया, बारह रुपया, पंद्रह रुपया। मोहर छाप वाली धोती है ना कितने में आती है? तो ऑप्शन को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। देखिए आप अगर एक बार भी कहानी को पढ़ लिए होंगे तो मैं पक्का बता रहा हूँ ना, इसका एक एक OBJECTIVE आप अपने मन से बता सकते हो और निकाल सकते हो, ठीक है ना, कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि एक बार आप जरूर जो है कहानी को पढ़ लीजिएगा। इसका आंसर हो जाएगा आठ रुपया, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, सिरचन स्टेशन पर मानू दीदी को क्या देता है? सिरचन स्टेशन पर मानू दीदी को क्या देता है? सिल, शीतल पार्टी, चिक, एक जोड़ी आसा, आसनी कुश। तो यह हो जाएगा आंसर सभी, यानी कि सब कुछ देता है, ठीक है ना, यहाँ पे जो दिया तीनों। फणीश्वर नाथ रेणु की कहानी कौन है इनमें से? ईदगाह, बालगोविंद भगत, thes या हुंडू का जलप्रपात। तो क्या हो जाएगा? thes kahani. अभी मैं आपको एक होमवर्क देने वाला हूँ, ठीक है ना। thes एक क्या है? thes एक कहानी है। देखिए होमवर्क ये है कि अभी तो thes kahani के राइटर का नाम पता चल गया, फणीश्वर नाथ रेणु। आपको होमवर्क में बताना है कि ईदगाह के राइटर का नाम कौन है, है ना।
ईदगाह के राइटर कौन है? बाल गोविंद भगत, बाल गोविंद भगत जो चैप्टर है इसके राइटर कौन है? और हुंडरू है ना, हुंडरू का जलप्रपात। अगर आप इसका आंसर दे रहे हो तो मैं समझूंगा कि आप रियली में आपने वीडियो को यहाँ तक वॉच किया है। आंसर जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए आप पढ़ते हैं SUBJECTIVE क्वेश्चन की ओर आते हैं। SUBJECTIVE क्वेश्चन ज़्यादा नहीं, कुछ सवाल पूछता है। गांव के किसान सिरचन को क्या समझते थे? तो गांव के किसान सिरचन को कमजोर, बेकार आदमी और धीरे धीरे काम करने वाला, माप तौल काम करने वाले, मुफ्त में मजदूरी पाने वाला समझते थे। और यहाँ पे आप चटोर भी जोड़ सकते हैं ना, चटोर है ना, बेकार, बेगार भी कहीं कहीं बेकार, कहीं बेकार, कहीं कहीं बेगार भी बोला गया है, तो आप इस बात को लिख सकते हैं, कोई हर्जा नहीं, ठीक है। कमजोर, कामचोर, कामचोर, चटोर, बेगार, इस तरह से आप लिख सकते हैं यहाँ पे। इस कहानी में आए हुए विभिन्न पात्रों के नाम लिखिए। कौन कौन था इस कहानी में? सिरचन के साथ कौन कौन है? रेणु जी है, रेणु जी की माँ है, चाची मंगल भाभी, मानू दीदी, ये सब पात्र है। सिरचन को पान का बीड़ा किसने दिया था? ये सवाल OBJECTIVE बना है तो याद कीजिएगा मानू दीदी। और ये सवाल पूछा भी गया एग्जाम में, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल बोलता है मानू दीदी ने। आगे कहानी किन कहानी के किन किन प्रसंगों से ऐसा प्रतीत होता है कि सिरचन अपने काम को ज़्यादा तरजीह देता है? तो भाई सबको पढ़ना पड़ेगा। कहानी के अनेक प्रसंगों से प्रतीत होता है कि सिरचन अपने काम को ज़्यादा वही ज़्यादा वही देता है, सॉरी वही यहाँ पर तरजीह होगा, ज़्यादा तरजीह मतलब ज़्यादा प्राथमिकता देता है। रेणु जी के घर मानू दीदी की विदाई के पूर्व शीतल पार्टी और चिक बनाने के लिए सिरचन को बुलाया जाता है। ओके, आगे क्या है? वह अपने काम में तन्मय हो गया, अगर उसकी तन्मयता में विघ्न डाले तो, मतलब बाधा डाले तो वह गेहूंमन सांप की तरह फुफुरा कर फुफकार उठता और काम छोड़कर चला जाता है। कौन? सिरचन। फिर वह काम अधूरा ही रह जाता। मतलब सिरचन बहुत काम मेहनती आदमी था, अगर बीच में कोई बाधा डालता था तो छोड़ छोड़ कर भाग जाता था, है ना। उसका कहना यह था कि हम जो काम कर रहे भाई पूरा करने दो। कहानी प्रसंग में दूसरे दिन जब वह अपने काम में लग जाता लग, लगा तो उसे खाने पीने की सुधि सु, सुधि ही नहीं, खाने पीने की सूझी ही से सूझी होने से खाने पीने की सूझी ही नहीं, उसे चूड़ा गुड़ खाने को मिलता, वह केवल चूड़ा फाँक रहा है, गुड़ का ठेला ही या ही अछूता पड़ा है, है ना। चूड़ा चबाते समय भी वह अपने काम में तन्मय है, उसे कुछ सूझी नहीं, क्या क्या लिखा गया है, कुछ सूझी नहीं, ठीक है, कि चूड़ा के साथ गुड़ भी खाना है, मतलब चूड़ा बस काम में इतना बिजी है, भूख लगे भाई खाली चूड़ा खाया, चूड़ा के साथ गुड़ा भी खाना है ना, सिर्फ चूड़ा खाया जा रहा है। इससे स्पष्ट होता है कि वह भोजन की अपेक्षा अपने काम को ज़्यादा तरजीह देता है ना। इससे पता चलता है कि जो सिरचन को काम ज़्यादा पसंद, अब जब काम ज़्यादा है ना तो भोजन कुछ भी रहे फटाफट फाके जा रहा। इस कहानी में कौन सा पात्र आपको सबसे अच्छा लगता है? भाई आपको बताना है, हालांकि ये सवाल तो उतना नहीं पूछा है, लेकिन एक बार पढ़ लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, ठीक है ना, कि इस कहानी में कौन सा पात्र आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है, सिरचन कहाँ का चरित्र वर्णन करना है। सिरचन थे इस कहानी का प्रमुख पात्र, एकदम मेन पात्र है। वह एक कलाकार है, वह स्वाभिमानी है, बिना मजदूरी के पेट भर भात पर काम करने वाला कारीगर, दूध में कोई मिठाई ना मिले कोई बात नहीं, किंतु बात जरा सी भी झाल वह नहीं बर्दाश्त करता। मतलब अगर दूध में मिठाई ना मिले चलेगा, लेकिन बात उसको जरा ही मतलब बात में अगर झाल रहा है ना तो उसको बर्दाश्त नहीं होगा यार, है ना, ठीक है ना। मानू की विदाई के अवसर पर घर वालों की मांग तीन जोड़ी फैशन फैशनेबल चिक और पटेर की दो शीतल पार्टियों की थी। लेखक की माँ ने सिरचन को बुलाकर इसे तैयार करने के लिए कहा। माँ ने उसे कहीं नई नई धोती असली मोहर छाप वाली देने को वादा किया था, है ना। माँ ने सिरचन माँ सिरचन काम में जुट गया। मंझली भाभी ने कल कलेवा से चिवरा और गुड़ा दिया। माँ ने के कहने पर भट्टी पर बुंदिया सूप में फेंक कर दी। सिरचन उससे आहत होकर कहा, देखिए किसने, माँ ने के कहने पर भट्टी मुट्ठी भर बूंदिया सूप में फेंक कर चली गई। सिरचन इससे आहत होकर कहा, मंझली बहुरानी अपने मैके से आई हुई मिठाई भी उसी तरह हाथ खोलकर बांटती है क्या? मंझली भाभी रोने लगी। चाची ने सिरचन को अपमानजनक बातें कही। वह काम छोड़कर चला गया। कलाकार के दिल में ठेस लगी, ठेस लगी, वह काम में गायब, काम से गायब। मतलब कलाकार था, उसको ठेस लगा इसलिए काम छोड़ छाड़ दिया। मानो के लिए सिरचन घर पर ही फैशनेबल चित्र के और शीतल पार्टी तैयार कर जाते वक्त करते जाते वक्त कर क्या कर जाते वक्त स्टेशन पर दिया। मानू मोहर छाप वाली धोती का दाम देना चाहे तो हाथ जोड़कर सिरचन ना लेने से इनकार कर दिया। वस्तुतः सिरचन चरित्र अनोखा है, वह सहृदय और स्वाभामी है, स्वा, स्वाभिमानी है, उसमें विवेक भरा हुआ है। वह एक सच्चा कलाकार है, वह वाचाल है, मतलब मतलब वाचाल मतलब बहुत कम बोलने वाला, विवेकी है और सिद्धहस्त कलाकार है। तो बहुत अच्छा यहाँ पे इसका सिरचन का जो रहा है, मतलब कहने का मतलब ठेस नहीं पहुँचे, ठेस मतलब समझ बोलते हैं हमारे दिल को ठेस, दिल को ठेस पहुँचा। सिरचन को भी इसी तरह काम में होता है तो फिर उसको ठेस पहुंचता, छोड़ छाड़ के चल जाता है ना। जैसे कि आप गौधूली हिंदी में पढ़े होंगे ना, एक कहानी है, क्या है, आ, बहादुर नाम का कहानी है। बहादुर, बहादुर में भी वही कहानी भाई, बहादुर बहुत ही ज़्यादा मेहनती था, लेकिन घर वाले उसमें कोई बदना इल्ज़ाम लगाता है, मार मारता है, छोड़ छाड़ के भाग जाता है, लेकिन बहुत ईमानदार था। ठेस में भी समझ ली कि सेम ही बात बताया गया। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया। अगर आपको इसका पीडीएफ वगैरह लेना है तो मैं नंबर दे रहा हूँ बिरासी दस बयालीस बत्तीस डबल जीरो, इस पर आप पे पे पेड पेड व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हो, है ना। या तो फिर आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, AA Online Solution, ठीक है ना। प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे पीडीएफ आपको मिल जाएगा। That's all, thank you everyone, bye. Video अच्छी लगी तो लाइक करना, दोस्तों को शेयर करना और सब्सक्राइब भी कर देना, ओके।